नमस्कार दोस्तों आपका स्वागत है मेरे चैनल प्रियंका वर्ड ओफ निम्रोलोजी में और मैं हूँ आपकी दोस्त प्रियंका जैसा कि हमने अपने पिछले वीडियो में बताया था कि हम एक सीरीज स्टार्ट कर रहे हैं जिसके अंतरगत हम जन्वरी से लेके दिसंबर त कारण व्यक्ति का जेनरल करेक्टर उनका फाइन्सियल स्टेटर्स उनकी हैल कैसी रहेगी और वह अपने लग का साथ कैसे बढ़ा सकते हैं तो मैं उमीद करती हूं कि आप सबने वह वीडियो जरूर देखी होगी और किनी कारणों से अगर आपको वीडियो नहीं देख पा वीडियों के जिनका मुणांग 4 5 और 6 हैं तो सबसे पहले हम बात करेंगे उन वी है नादना जहाते हैं में साथ के प्रभाव को बढ़ाते हैं आप अपने थौट्स पर अपना दीकार यह इसान है यसकी वज़िय efic कामों को करेंगक अक्सरव हिं गलस समझ्या जाएगा जिसकी वज़िया से आप अकेलापन महसूस करेंगे आपको को अपनी सफलता के मात खुद बनाने होगे उसमें कोई भी दूसरा आपकी हल्प नहीं कर सकता है आपको अपने अंदर पिशेंस रखने की बहुत जरूरत है आप सीरियस नेचर के होते हैं और आप अपने सभी कामों के पीछे दूसरों पर अधिकार जमाने की भावना रखत हैं चाहें वो बाई हुखो या बाई क्रूप एक प्रकार से यह डेट पॉलिटिकल्स लीडर्स के लिए अच्छी होती है क्योंकि इनके अंदर एक्स्ट्राओर्डिनरी वर्ग और इस नेल्टी ऑफ थौक्स और सनक की गहरी प्रवर्टी होती है आईए अब एक मिज़री दालते हैं इनकी financial status पर ऐसे लोगों के पास पैसा तो आएगा लेकिन ठीकेगा नहीं में इस हाथ से निकल जाएगा ये कितना भी कमाएं लेकिन धन से जादा इस जग में यह नाम कमाएंगे इस जग में इनके नाम को याद किया जाएगा लेकिन हां अगर इन्होंने अपन दुरहतना की संभावना इनके अंदर जादा होती है और जिसकी वज़े से पैफ जादा इफ्रक्त होगा ये अलग बात है कि आपने एक प्रकार की जीवन शक्ती है जिससे आप उबर जाएंगे इंसा या दुरहतना के अलावा इन्हें और जल्दी कोई नुक्सान नहीं प करना चाहिए और इनका लगाओ भी मुलांग एक और चार वालों से ज्यादा होगा आपको आपके लग का साथ मिले या आपने आपका लग स्टॉंग हो इसके लिए आपको पीले सुनेहरे नीले और स्लेटी कलर्स का यूज़ करना चाहिए आपके लग के स्टोन हैं खीरा उक्राश, नीलम और काला मूती आईए अब बात करते हैं जन्वरी में जन्मेने वाले उन यक्तियों की जिनका मुलांग 5 हैं इस जिनकी डेट और वर्थ 5, 14 और 23 है आपके कारत ब्रह हैं बुद्ध और शनी बुद्ध जो है आपके अशुब लक्षणों को घटा कर उनका प्रभाव कम कर देगा आपकी सबसे बरे प्रॉब्लम यह होगी कि आप अपनी योगेता के अनुसार काम भून सके जो की आपके लिए बहुत जरूरी है आप जीवन में अनेक बार परिवर्तन करेंगे और किसी एक काम से बंधे रहना आपके लिए मुश्किल है आप किसी इनुसार खुद को बहुत असानी से ढाल सकते हैं आप दुनिया के अनेक हिस्सों में बहुत यात्राय करेंगे जिससे बहुत कुछ आपको सीखने को मिलेगा आपके संपर्थ में जो पहली बार आएगा आप उसे संदेह की नजर से देखेंगे लोग आपको इमोशनल करके प्रभावविध भी कर सकते हैं दूसरे की मन की बात जाने की अद्वुत शक्ती है आपमें मिन्स आप ये समझ सकते हैं कि सामनेवाला क्या सोच रहा है आप साहिती में इंट्रेस्ट लेने वाले इंसान हैं आप साइन्स या कोई नई कोजो उसमें भी आपका इंट्रेस्ट भरकूर होगा आप बहुत ही व्यवारिक इंसान है दूसरों के नजर में आप बहुत मैंच्योर माइंड वाले इंसान है तो आईए अब बात करते हैं इनके financial status की दूपय पैसे के मामले में आप खंजूस लेकिन सावधान रहने वाले इंसान है कर्जिसे आपको मशना चाहिए आप अपना पैसा इंवेस्ट करने से पहले बहुत सोच समझ लेते हैं जो की अच्छी बात है लेकिन बहुत ज़्यादा सोचने समझने के चक्कर में आप कितने अउसरों को कवा भी लेते हैं आइए एक नेजर डालते हैं आपके हेल्फ पर आपको अपने आराम और तनाव जूर करने के बारे में सुचना चाहिए किसी भी एक विशेप पर रागतार सुचते रहने से आप डिप्रेस्ट हो सकते हैं इसके वज़े से आपका डाइजेस्ट्रे सिस्टम भी प्रभावित हो सकता है आपको पैरों और हड्डियों में दर्थ की समाव ना हो सकती है आपका न्यू सिस्टम इतना अच्छा है कि आप इन कठनाईों को असानी से बार्यू कर लेंगे लेकिन हाँ टेंशन ना लें आईए अब बात करते हैं इनके फ्रैंडली नंबर्स की तो इनके फ्रैंडली नंबर्स हैं एक, दो, तीन, पांट, चे और साथ लेकिन आप अपने सभी इंपोर्टेंट का मुलांग पांच वाली डेट को करें जो की आपके लिए बहुत अच्छा है 5, 14 और 23 तारीक से जन्मे लोगों से आपका काफी गहरा लगा होगा आप अपने लग को स्ट्रॉंग करने के लिए या उन्हें साथ रखने के लिए हमेशा ही हल्के कलर का प्रियोग करें आपके लके स्टोन है, हीरा और सभी ब्राइट नक्स आईए अब बाग करते हैं जन्वरी में जन्मेने वाले उन व्यक्तियों की जिनका मुलांग 6 है तिस जिनकी डेट और 6, 15 और 24 है आपके कारग्र है, शुक्र और शनी शुक्र के कारण आपके लाइफ में प्यार का बहुत ही इंपोर्टेंट्स रहेगा अपोजी जेंडर का प्यार या उसका अट्रेक्शन आपके जिवन पे गहरा प्रभावड आ सकता है लेकिन आपको इसमें होना नहीं है इसके लिए आपको अपना confidence level बहुत उपर रखना होगा आपको अपने आकरशक व्यक्तित्व के कारण प्रपेट भी हो सकता है आप अगर संगीत, कला, साहित की से जुड़े तो उसमें बहुत सफलता हासिल कर सकते हैं 15 या 24 जन्वरी को जन्व नेने वाले लोग 6 जन्वरी को जन्व नेने वाले लोगों से जादा भागेशाली होते हैं इनिशली स्केज पर थोड़ी प्रॉब्लम हो सकती है लेकिन आगे चलके वो काफी सफलता हासिल करते हैं और प्रतिष्ठा भी पाते हैं आगे अब बात करते हैं ईनके akल do ti स्फ़ाइंश के आगे जन्वरी को जन्व नेने वाले लोगो अक्सर अपने अच्छे मौकों को गवा बैथते हैं लेकिन 15 और 24 जन्वरी को जन्म देने वाले लोग इन मौकों का अपसर फायदा उठाते हैं और अपनी आर्थिक इस्तिती सुधिर्ण कर लेते हैं और भविश्री के लिए भी उनकी आर्थिक इस्तिती सुधिर्ण हो जाती है आईए एक मेंज़र डालते हैं इनके हेल्थ पर तो आप अपने अच्छे हेल्थ की कामना lifetime कर सकते हैं बस आपको वहां और आख से बचके रहना होगा आईए अब बात करते हैं इनके friendly numbers भी, इनके friendly numbers है 6, अपने सारे important काम आपको इसे दिन करने चाहिए, और 6 number वालों से इनका काफी गहरा लगावी होता है, 4 और 8 number से आपको दूरी बनाने की कोशिस करने चाहिए, आपका luck आपके साथ रहे या आपका luck strong हो, इसके लिए आपको वीडियो में हम तिर मिलते हैं मुलांक 7, 8 और 9 के साथ, अगर आपको वीडियो पसंद आई हो, तो लाइक करी, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद,